हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस से सारे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करेंगे, जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ठीक है, अब देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन कि हमारा जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन से हमारे रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं कि ब्रिक्स कितने देशों का समूह है, ब्रिक्स है क्या, ब्रिक्स किससे बना है। ब्रिक्स दोस्तों एक पांच देशों का बहुत बड़ा समूह है ब्रिक्स, जिसमें आते हैं Brazil, Russia, China, South Africa और रूस। ठीक है, ब्रिक्स विश्व की अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्थाओं जैसे ब्राजील, रूस, भारत, चीन तथा दक्षिण अफ्रीका के समूह का एक संक्षिप्त रूप है, जिसे वर्ष दो हज़ार एक में ब्रिटिश अर्थशास्त्री कौन थे, जिम ओनील ने ब्राजील, रूस, भारत और चीन की चार उभरती अर्थव्यवस्थाओं का वर्णन करने के लिए ब्रिक शब्द का गढ़ा था। ठीक है, वर्ष दो हज़ार छह में ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की पहली बैठक के दौरान को औपचारिक रूप दिया गया था। दिसंबर दो हज़ार दस में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक्स में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया, जिसके बाद इस समूह ने संक्षिप्त नाम क्या ले लिया, ब्रिक्स ले लिया। ठीक है, इसमें पहले थे ब्राजील था, रूस था, भारत, चीन, फिर दो हज़ार दस में कौन शामिल हो गया, दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, नेक्स्ट है ब्रिक्स विश्व के पांच सबसे बड़े विकासशील देशों को एक साथ लाता है, जो वैश्विक आबादी का कितना इकतालीस परसेंट, वैश्विक आबादी का इकतालीस परसेंट, वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का चौबीस परसेंट तथा वैश्विक व्यापार का सोलह परसेंट प्रतिनिधित्व करते हैं। फोरम की अध्यक्षता BRICS B R I C S के अनुसार सदस्यों के बीच प्रतिवर्ष परिवर्तित होती रहती है। जैसे जैसे कि क्या होगा कि अगर ब्रिक्स के सम्मेलन इस साल ब्राजील है तो अगले साल रसिया होगा, फिर उसके अगले साल इंडिया होगा, फिर चाइना होगा, फिर साउथ अफ्रीका होगा, फिर नेक्स्ट क्या होगा, ब्रिक्स, फिर ब्रिक्स का फिर ब्राजील होगा, रसिया होगा, ऐसे रिपीटिशन चलता रहता है। फिर ठीक है, वर्ष दो हज़ार चौदह में फोर्टलेजा ब्राजील में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान नेताओं ने न्यू डेवलपमेंट बैंक शंघाई चीन में जहां इसकी मुख्यालय की स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए। अब हम इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं। ठीक है, कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ हुआ है, तो क्या हुआ, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में हुआ है, अस्ताना कजाकिस्तान में हुआ है, कुआलालंपुर मलेशिया में हुआ है, या दुबई सऊद संयुक्त अरब अमीरात में हुआ है। तो कहाँ हुआ है जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस, ये हुआ था आपका जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका का सम्मेलन हुआ था। और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इसमें जैसे एक कौन सा संस्करण था, ये पंद्रहवां संस्करण था। इसका आयोजन बाईस अगस्त बाईस अगस्त से चौबीस अगस्त के बीच हुआ था। ठीक है, बाईस अगस्त से चौबीस अगस्त के बीच हुआ था। और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता प्रतिवर्ष ब्रिक्स क्रमानुसार, जैसे पंद्रहवां संस्करण था और इसको दक्षिण अफ्रीका ने किया था जोहान्सबर्ग में, तो उसके बाद अब ब्राजील करेगा, इसके बाद फिर रसिया, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका, ऐसे रिपीटेशन चलते रहता है। ठीक है, दो हज़ार तेईस की थीम क्या थी, ब्रिक्स और अफ्रीका पारस्परिक रूप से त्वरित विकास, सतत विकास और समावेशी बहु बहुपक्षवाद के लिए साझेदारी इसकी थीम है। नेक्स्ट है कि ब्रिक्स समूह की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ब्रिक्स जो समूह की स्थापना आपके दो हज़ार छह में हुई थी, दो हज़ार छह में इसकी स्थापना हुई थी। और वर्ष दो हज़ार दस में ब्रिक्स समूह में दक्षिण अफ्रीका शामिल हुआ। जैसे पहले दो हज़ार छह में जब स्थापना हुई थी तो ये ब्रिक था, और जब दो हज़ार दस में इसमें साउथ अफ्रीका जुड़ गया तो ये क्या बन गया आपका ब्रिक्स बन गया। ठीक है, तभी आपका ब्रिक्स दो हज़ार दस में बन गया। इसके बाद ये संगठन का ब्रिक्स बन गया। नेक्स्ट है कि किस वर्ष ब्रिक्स समूह का संगठन ब्रिक्स के रूप में परिवर्तित हो गया? किस वर्ष में हुआ ये? दो हज़ार दस में, जब साउथ अफ्रीका इसमें ऐड हुआ तब। नेक्स्ट है कि विश्व ब्रिक्स समूह के वर्तमान में दो हज़ार तेईस कितने सदस्य देश हैं? वर्तमान में इसके टोटल पांच देश सदस्य हैं। ठीक है, पांच सदस्य देश कौन कौन है? ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका इसके पांच सदस्य देश हैं वर्तमान में। और ब्रिक्स समूह के सदस्य देशों के नाम जैसे देखिए यहाँ बी से ब्राजील, are से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। दो हज़ार चौबीस में ब्रिक्स समूह में कितने नए देश शामिल किए जाएंगे? अब दो हज़ार चौबीस में जो सम्मेलन होगा और उसमें कुछ नए देश शामिल होने वाले हैं, तो कितने नए देश अब शामिल होंगे? टोटल छह देश नए देश इस ब्रिक्स में शामिल होने वाले हैं। दक्षिण अफ्रीका में आयोजित ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस में दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा ने नए सदस्यों को शामिल होने की घोषणा की है। नए सदस्य देशों के नाम जैसे कौन कौन देश होंगे? अर्जेंटीना होगा, मिस्र होगा, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात इसमें शामिल होंगे छह देश। इनकी पूर्ण सदस्यता एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से प्रभावी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जो ब्रिक्स का मुख्यालय वो आपके शंघाई चीन में स्थित है। ठीक है, शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। और ब्रिक्स देशों के बैंक का नाम क्या है? जो ब्रिक्स देशों के एक बैंक, इन्होंने एक मिलकर एक बैंक बना और इस बैंक का नाम क्या है? न्यू डेवलपमेंट बैंक इनके बैंक का नाम है। नेक्स्ट है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे पहले विश्व डेवलपमेंट बैंक के नाम से जाना जाता था, यह ब्रिक्स देशों जैसे ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका द्वारा स्थापित एक बहुपक्षीय विकास बैंक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह जुलाई दो हज़ार चौदह को इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? शंघाई चीन में इसका मुख्यालय है। और प्रमुख कौन कौन है इसके? डिल्मा रुफेस रुसेफ इसके प्रमुख हैं। प्रधानमंत्री narendra modi ने पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस के दौरान ब्रिक्स नेताओं को क्या उपहार प्रदान किए? तो क्या उन्हें विदरी सुराही प्रदान की, नागालैंड शॉल प्रदान किया या गोट पेंटिंग? तो इन्होंने तीनों चीजों को दिया।
तो इसका सही करेक्ट आंसर क्या है? उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। और प्रधानमंत्री narendra modi ने दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा को तेलंगाना की सुराही की एक जोड़ी भेंट की। और वहीं पर दक्षिण अफ्रीका की प्रथम महिला छेपो मोत्सेपे को नागालैंड की एक शॉल प्रदान की। ठीक है, इसके अतिरिक्त प्रधानमंत्री narendra modi ने मध्य प्रदेश की गोट पेंटिंग ब्राजील के राष्ट्रपति लुइज इनासियो लूला दा डिसिल्वा को भेंट की। नेक्स्ट क्वेश्चन की पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस के लिए भारत का शेरपा के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो किसे नियुक्त किया गया था? उसे इन्हें दम्मू रवि को नियुक्त किया गया है भारत के शेरपा के रूप में। दम्मू रवि विदेश मंत्रालय में आर्थिक सचिव हैं। ठीक है, शेरपा सरकार या राज्य के प्रमुख का प्रतिनिधित्व होता है। क्या होता है कि शेरपा सरकार या राज्य के प्रमुख का प्रतिनिधि होता है जो जी ट्वेंटी, ब्रिक्स और अन्य वैश्विक शिखर सम्मेलन की तैयारी देखता है। नेक्स्ट है कि पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन किस वर्ष आयोजित हुआ था? तो यह दो हज़ार नौ में पहली बार आयोजित हुआ था। और ब्रिक्स समूह का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? दो हज़ार नौ में। कब? दो हज़ार नौ में, और रूस के एकाटेरिनबर्ग में आयोजित हुआ था। नेक्स्ट है कि भारत ने ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कितनी बार की है? तो टोटल तीन बार भारत ने इसकी अध्यक्षता की है, तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और भारत ने कुल तीन बार ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है, जिसमें पहली बार कब किया था? दो हज़ार बारह में। दो हज़ार बारह में इन्हें पहली बार किया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? मनमोहन सिंह। और दूसरा दो हज़ार सोलह में, तो इसकी इसकी अध्यक्षता किसने की थी? narendra modi, जो वर्तमान में प्रधानमंत्री है। और तीसरी अध्यक्षता दो हज़ार इक्कीस में, इसकी अध्यक्षता भी narendra modi जी ने ही की थी। नेक्स्ट है कि चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस की मेजबानी किस देश ने की? तो चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हज़ार बाईस की मेजबानी चीन ने की थी। किसने की थी? चौदहवां चीन ने किया था। नेक्स्ट कि किस देश ने ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम लॉन्च करने की घोषणा की है? किसने की है? ये काम भारत ने किया है। ठीक है, ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम लॉन्च करने की घोषणा भारत ने की है। निवेशकों, इनक्यूबेटरों और उद्यमियों के बीच सहयोग स्थापित करने के लिए Bharat BRICS startup forum launch करने जा रहा है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपना फीडबैक फीडबैक जरूर दें। ठीक है, हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ब्रिक्स नेताओं ने कहां पर आयोजित शिखर सम्मेलन में एक नए विकास बैंक एन डी बी की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो कहाँ? ये फोर्टलेजा ब्राजील, फोर्टलेजा ब्राजील इसका करेक्ट आंसर। और दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है और यह एक बार पूछा भी गया है। फोर्टलेजा दो हज़ार चौदह में छठे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में नेताओं ने नए न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ब्रिक को सबसे अच्छी तरह वर्णित करता है?
तो क्या तो क्या है ऑप्शन आपका है पांच परमाणु शक्तियों का समूह, पांच औद्योगिकृत राष्ट्रों का समूह, पांच प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्थाओं का समूह, या वैश्विक दक्षिण के देशों के में से यू एन सुरक्षा परिषद के पांच संभावित रूप से मजबूत सदस्य देशों का समूह। तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो थर्ड है, क्या पांच प्रमुख उभरती अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्थाओं का समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने ब्राजील, रूस, भारत और चीन की चार उभरती अर्थव्यवस्थाओं का वर्णन करने के लिए ब्रिक्स शब्द गढ़ा है? तो किसने गढ़ा था? ये हमने शुरू में ही देख लिया था, जिम ओनील। जिम ओनील ने ही इस शब्द को गढ़ा था। नेक्स्ट के ब्रिक ब्रिक्स शब्द गढ़ने वाले ब्रिटिश विद्वान जिम ओनील जिम ओनील का संबंध निम्नलिखित में से किस विषय से था? क्या यह मनोवैज्ञानिक थे, या समाजशास्त्र थे, या राजनीतिक विज्ञान थे, या इनका संबंध अर्थशास्त्र से था? तो इनका जो संबंध था वो अर्थशास्त्र से था। ठीक है, अर्थशास्त्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की वर्ष दो हज़ार दस में किस देश के शामिल होने के बाद ब्रिक का नाम बदलकर ब्रिक्स कर दिया गया? जब दो हज़ार दस में आपका साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका जुड़ा था तो यह ब्रिक्स से ब्रिक्स बन गया था। ठीक है, तो इसका दक्षिण अफ्रीका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यह कुछ आपके सामने टेबल दिख रहा है, इसमें हम देखेंगे कि जो पहला पहली बार जो इसकी सम्मेलन हुआ तो पहली बार किसने किया था या और यह कब हुआ था, तो इसी को हम लोग देखते हैं। जो इसका पहला संस्करण था वो वर्ष दो हज़ार नौ में हुआ था, और वर्ष दो हज़ार नौ में किसने किया था? तो नौ दो हज़ार नौ में पहली बार रूस ने किया था, और यह काफी इंपॉर्टेंट भी बन जाएगा। और दूसरा दूसरा दो हज़ार ग्यारह में किसने किया था? ब्राजील ने किया था। ठीक है, और तीसरा दो हज़ार दस में चीन, दो हज़ार बारह जो चौथा था तो इसको भारत ने किया था। भारत वाला आप लोग को याद कर लेना होगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनेंगे। पांचवा दो हज़ार तेरह में तो किसने किया था? दक्षिण अफ्रीका ने। छठा दो हज़ार चौदह में इसे किसने किया था? ब्राजील ने किया था। सातवां हुआ था पंद्रह में हुआ था और इसे किसने किया था? रूस ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट देखें आठवां आठवां आपका दो हज़ार सोलह में हुआ था और सोलह किसने? भारत, इसका भारत भारत इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट बनेगा। नौवां नौवां दो हज़ार सत्रह में हुआ था और इसे करने वाला इसका सम्मेलन को किसने किया था? चीन ने किया था। दसवां दो हज़ार अठारह में हुआ था और इसे दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया था। और ग्यारहवां दो हज़ार उन्नीस में हुआ था, इसे ब्राजील में किया गया था। ठीक है, दो हज़ार बीस रूस में हुआ और यह बारहवां था। ठीक है, तेरहवां कहाँ हुआ? दो हज़ार इक्कीस में भारत में हुआ था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बनेगा। और जो चौदहवां दो हज़ार बाईस में हुआ, बाईस में कहाँ? चीन, ये भी इंपॉर्टेंट बन जाएगा। ठीक है, पंद्रहवां दो हज़ार तेईस जो चल रहा है वर्तमान में और ये दक्षिण अफ्रीका में इसका आयोजन हुआ है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और इसके इसमें आपके लिए दो क्वेश्चन टेस्ट के लिए रखे गए हैं कि ब्रिक्स समूह की गई किस वर्ष की गई किस वर्ष हुई थी, तो क्या हुआ दो हज़ार नौ में हुई थी, दो हज़ार आठ में हुई थी, दो हज़ार छह में या दो हज़ार चार में। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो हज़ार चौबीस में ब्रिक्स समूह में कितने नए देश शामिल किए जाएंगे, तो कितने देश शामिल किए, पाँच, चार, आठ या छह। ठीक है दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद है जरूर चैनल को सब्सक्राइब। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।